तो पिछले वीडियो में हमने बात की थी कुंभ लगन वालों के लिए। इस वीडियो में अब लास्ट में बारी आती है मीन लगन वालों की, जहां पर हम बात कर रहे हैं जून 2022 की। तो जो मीन लगन वाले हैं उनके लिए ये महीना कैसा रहेगा। देखिए, गुरु का एडवांटेज आप लोगों को लेना चाहिए। गुरु जो कि लगन में चल रहे हैं आपके गोचर में और जो कि टेंथ लॉर्ड है, तो जो लोग विशेषकर कैरियर ओरिएंटेड होते हैं, जो प्रोफेशनली बहुत ज़्यादा सीरियस होते हैं, उन लोगों को यहाँ पर सबसे ज़्यादा फ़ायदा इसका मिलेगा और आपको ये फ़ायदा लेना भी चाहिए, मेहनत भी थोड़ी करनी चाहिए। तो आप लोगों के लिए सबसे अच्छा टाइम आपका चल रहा है, जहाँ पर आपको लक भी साथ दे रहा है, जहाँ पर आपकी सेहत भी अच्छी ही होगी, जहाँ पर आपको अब जॉब में परेशानी नहीं है, या फिर जॉब अगर मिली नहीं तो मिल जाएगी या फिर मिल ही गई होगी, तो ऐसी स्थितियाँ हैं। अब डिपेंड करता है आपकी महादशा और अंतर्दशा पर भी कि आपकी महादशा और अंतर्दशा कौन सी चल रही है, तो उसके अकॉर्डिंग भी रिजल्ट मिलते हैं। बट गुरु के हिसाब से यानी आपके लग्नेश के हिसाब से देखा जाए तो ओवरऑल बहुत ही अच्छी स्थिति आपकी ये एक साल तक रहने वाली है। तो यहाँ पर हम गुरु की बात कर ही रहे हैं और गुरु देखिए टेंथ लॉर्ड है, तो टेंथ लॉर्ड होने की वजह से और यहाँ पर जो लगन में आ रहे हैं तो एक नई पहचान मिल सकती है आपको अपने कार्य के द्वारा। अब आप अगर टीचिंग के फील्ड में हैं या किसी भी फील्ड में हैं, कहीं पर आप कोई किसी को कोई गाइडेंस देते हैं, कोई परामर्श देते हैं, तो उससे संबंधित कार्य में भी काफ़ी अच्छी सफलता को यहाँ पर गुरु दिखा रहे हैं। और ये गुरु जो कि लगन में गोचर कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत मोटापा दे सकते हैं आपको। शारीरिक रूप से एक सुडौल शरीर की हम हमेशा कामना करते हैं, बट यहाँ पे कहीं ना कहीं एक थोड़ी सी ये समस्या रहती है। कई बार जब गुरु लगन में गोचर करते तो आपको वजन बढ़ने की समस्या हो थोड़ा, या फिर शरीर का जो मोटापा है वो बढ़ने की समस्या, वो किसी भी वजह से हो सकता है। आप बहुत ज़्यादा मेहनत ना करें शारीरिक रूप से, या फिर बहुत ज़्यादा खाना खा ले, तो ये थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान रखना ही है। बाकी आपके लिए बहुत ही अच्छा समय है ये। तो गुरु की जो दृष्टि पड़ रही है वो आपके पंचम भाव पर पड़ रही है। पंचम भाव पर पड़ने से आपको संतान संबंधी कार्यों में, खुद के एजुकेशन में, या फिर कहीं इन्वेस्टमेंट वगैरह कर रहे हो, कुछ भी काम कर रहे हो पंचम भाव से रिलेटेड, उनमें काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। साथ ही गुरु आपको प्रेम संबंधों के लिए भी काफ़ी अच्छा रहेगा। गुरु की जो दृष्टि पड़ रही है, सातवीं दृष्टि इनकी पड़ रही है आपके सप्तम भाव पे, तो सप्तम भाव पे दृष्टि पड़ने से वैवाहिक जीवन की शुरुआत हो सकती है। जिन लोगों का विवाह नहीं हुआ उनका विवाह हो सकता है, एक नई पारी आपके जीवन में शुरू हो सकती है। और कहीं ना कहीं ये जो समय है इसमें अगर मैरिड लाइफ में किसी प्रकार की ऑलरेडी दिक्कतें चल रही हैं वो दिक्कतें दूर होंगी। जिनको काफ़ी सारी समस्याएं आ रही हैं वो यहाँ पर सुलझते हुए दिख रही हैं। इसके अलावा कहीं ना कहीं अगर पार्टनर की सेहत को लेकर कुछ समस्या है, या फिर आप बिजनेस कर रहे हो, बिजनेस में कोई दिक्कत है, पार्टनरशिप में कोई दिक्कत है बिजनेस में, तो वो सारी समस्याएं भी दूर होने वाली है। अब इसके अलावा देखिए गुरु जो कि आपके लग्नेश है तो लगन में गोचर कर रहे हैं, तो यहाँ पर वो जब दृष्टि डालेंगे तो लोग आपका सम्मान करेंगे, आपको एक अच्छी पॉजिटिव नज़र से देखेंगे कहीं ना कहीं, और आप लोगों के लिए एक सलाहकार के रूप में या उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। तो ये एक जेंटलमैन की तरह दिखाता है गुरु लगन में गोचर कर रहे तो आपको काफ़ी अच्छा रेस्पेक्ट दूसरे लोगों से मिलेगा और लोग आपका सम्मान जो करेंगे, काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपका व्यवहार भी होना चाहिए उसके अनुरूप। तो यहाँ पे अब अगर अगली इनकी दृष्टि की बात करी जाए तो वो नाइन्थ हाउस पर पड़ रही है। अब नाइन्थ हाउस पर दृष्टि पड़ने से देखिए गुरु जो कि लगन में गोचर कर रहे हैं तो भाग्यशाली तो आपको बना ही रहे हैं वैसे भी, और जब इनकी दृष्टि यहाँ पड़ रही है तो निश्चित रूप से आपको भाग्य का साथ जरूर मिलेगा। आ, कोई अच्छे गुरुजन की तलाश में अगर आप हैं तो आपको अच्छे गुरुजन मिल जाएंगे यहाँ पे। और अगर आपका कोई हायर एजुकेशन या ऐसा कुछ काम है तो उसमें भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी हेल्प मिलने वाली है गुरु के इस गोचर के द्वारा। तो प्रोफेशनली देखा जाए या फिर आपके बिजनेस पर्पज से देखा जाए, सभी के लिए स्थिति काफ़ी अच्छी हमें नज़र आती है। तो अब आगे बढ़ जाते हैं मंगल के बारे में अगर बात करें तो सेकंड हाउस के स्वामी मंगल बनते हैं जो कि आपके नाइन्थ हाउस के स्वामी भी, और वो आपके लिए यहाँ पर गुरु के साथ युति करके गोचर कर रहे हैं। तो मंगल जो कि 27 जून से मेष में चले जाएंगे, जहाँ पर वो आपके सेकंड हाउस में रहेंगे। बट ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि लगभग पूरा जून का महीना इनको यहीं पे बिताना है और लगभग 27 जून तो आप देख सकते हैं एंड के 3-4 दिनों में वो जाने वाले आगे। तो यहाँ इनका जो ओवरऑल रिजल्ट रहेगा वो इसी भाव का सबसे ज़्यादा रहेगा। और यहाँ पर जो कि मंगल के पास स्वामित्व है आपके नाइन्थ हाउस का, तो नाइन्थ हाउस के कार्यों पर सबसे ज़्यादा इफेक्ट इसका पड़ने वाला है। साथ में देखिए गुरु और मंगल साथ में, तो ऐसे जो जातक होते हैं इस प्रकार की अगर युति बन जाती है तो आपके टारगेट बहुत हाई रहते हैं और कोई छोटा मोटा काम करना भी ऐसे जातकों को पसंद नहीं होता और थोड़ी ईगो प्रॉब्लम से आप ज़रूर दूर रहें। इसके अलावा फालतू में गुस्सा करने, फालतू में किसी प्रकार से किसी के साथ लड़ाई झगड़ा करने, ऐसी चीज़ों से आपको दूर रहना ही होगा। अब जो मंगल है, मंगल क्योंकि सेकंड हाउस के स्वामी हैं तो फैमिली की चिंता, फैमिली के लिए जो कुछ भी आप कर सकते हैं करेंगे और अपने प्रॉपर्टी संबंधी कार्यों के लिए भी आपको यहाँ पे जो मंगल का इफेक्ट है वो देखने को मिलेगा। तो एक अच्छी स्थिति ओवरऑल हम कह सकते हैं यहाँ पे, और ये ऐसी स्थिति है जहाँ पर ये बार-बार नहीं बनती, इसका फ़ायदा आपको ज़रूर लेना चाहिए। अब आगे बढ़ जाते हैं यहाँ से और बात कर लेते हैं शुक्र के बारे में। शुक्र के बारे में देखा जाए तो 18 जून तक मेष में रहने वाले हैं वो, यानी आपके सेकंड हाउस में, और राहु के साथ वो युति भी करेंगे और वो आपके अष्टमेश हैं और अष्टम में केतु गोचर कर ही रहे। तो देखिए कोई एक्सीडेंट वगैरह के ऐसे कुछ चांसेस बन सकते हैं। और शुक्र राहु का साथ है सेकंड हाउस में, तो निश्चित ही वाणी को लेके या और भी हम ये कह सकते हैं खान पान को लेके तो थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा आपको। बहुत ज़्यादा महंगा या लग्जरियस जो चीज़ें हैं जीवन में उनका शौक होना, बहुत ज़्यादा लजीज व्यंजनों का आपको शौक रहना, इस तरह का आपको फीलिंग आ सकती है। तो ऐसा भी हो सकता है कहीं ना कहीं कोई बहुत बड़ा खर्चीला आप भोजन करें जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा पैसा पे करेंगे, और आपको नॉनवेज वगैरह से दूर ज़रूर रहना चाहिए इस गोचर में। तो अब शुक्र और राहु की जो युति यहाँ पे बनेगी, ये युति जो विशेषकर आर्टिस्ट लोग हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छी रहेगी। जो सिंगिंग से रिलेटेड काम करते हैं या अपनी वाणी के द्वारा कुछ ना कुछ काम करते हैं उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी यहाँ पे स्थिति बन रही है। अब शुक्र को देखा जाए तो शुक्र क्योंकि तृतीय है तो मीडिया से जुड़े हुए हो या फिर आप तीसरे घर से संबंधित कोई भी काम कर रहे हो तो निश्चित रूप से फ़ायदा मिलने वाला है। और यहाँ पे क्योंकि शुक्र है वो अष्टमेश भी है, तो अष्टमेश होने की वजह से थोड़ा बहुत जो फैमिली लाइफ है उसमें उतार चढ़ाव भी रह सकता है। अब यहाँ पे शुक्र राहु की युति है तो बहुत ही अच्छी मात्रा में आपको लग्जरियस चीज़ें मिलेंगी या फिर धन मिलेगा या कुछ भी कह लीजिए प्रॉपर्टी वगैरह ऐसा कुछ मिल सकता है। तो शुक्र उसके बाद जा रहे हैं 18 जून के बाद वो वृषभ में जा रहे हैं, यानी आपके तीसरे घर में, जहाँ पर वो अपने खुद के ही घर में रहेंगे। तो ये स्थिति है जो शुक्र की, वो भी आपके लिए अच्छी रहेगी। प्रेम संबंधों में भी यहाँ पे अच्छी सफलता मिल सकती है। कोई आस पड़ोस में आपका प्रेम संबंध है किसी से तो शुक्र का ये गोचर अच्छा रहेगा। फिर तीसरे भाव में जा रहे हैं तो निश्चित ही कहीं ना कहीं भाई बहनों के साथ भी अच्छा तालमेल आप लोगों का रहेगा, पड़ोसियों से या फिर आपके जो रिश्तेदार हैं उनकी भी आपको मदद मिल जाएगी। तो तीसरे घर में शुक्र जाने के बाद अगर आप कोई आर्टिस्टिक वर्क कर रहे हैं, निश्चित रूप से वहाँ पर शुक्र आपको ज़्यादा फायदा देने वाले हैं। तो लेकिन यहाँ पर राहु के साथ युति कर रहे शुक्र, तो इसका जो प्रभाव है वो एक अलग ही रहेगा आप लोगों के ऊपर। तो अब हम यहाँ से आगे बढ़ जाते हैं और बात कर लेते हैं बुध के बारे में। देखिए बुध जो कि आपके फोर्थ हाउस के स्वामी हैं और वो सेवन्थ के भी स्वामी हैं। अब बुध यहाँ पे मार्गी होंगे, तीन जून से मार्गी हो रहे हैं और तीसरे घर में मार्गी हो रहे हैं। तो देखिए इसका असर सीधा सीधा तो आपके कम्युनिकेशन पे पड़ जाएगा एक तो, और वो सेवन्थ लॉर्ड है तो देखिए बिजनेस पर भी इसका असर पड़ेगा। बिजनेस अच्छा होगा अगर अभी अभी शुरू किया है तो अच्छा बिजनेस चलेगा, अगर पहले से शुरू किया या पार्टनरशिप नहीं हो रही थी, कोई काम नहीं बन रहा था बिजनेस का, तो वो भी आपका बनेगा। यहाँ पे निश्चित रूप से जो बुध का रिजल्ट है काफ़ी अच्छा हम कह सकते हैं मार्गी होने के बाद, और सूर्य के साथ युति कर रहे तो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे जो प्रभाव है अच्छा ही देखने को मिलेगा। इस, इसमें जैसे किसी प्रकार की ऐसी समस्या नहीं लगती कि आपको कोई दिक्कत आने वाली, क्योंकि बुध है वो मुख्य रूप से आपकी बुद्धि से संबंध रखता है, आपके बिजनेस वगैरह से संबंध रखता है, और आपकी कुंडली में क्योंकि वो सेवन्थ लॉर्ड भी है तो ऐसे में पार्टनर की जो सेहत है अगर उसको लेकर दिक्कत है तो निश्चित ही फायदा आप लोगों को मिलने वाला है।
तो यहाँ पे सेवन्थ लॉर्ड मार्गी हो रहे हैं और इसका सीधा सीधा असर आपके बिजनेस पर पड़ेगा, आपका बिजनेस किस तरह से ग्रो करेगा आगे आने वाले समय में, ये सब यहाँ पे जो है हमें देखने को मिल सकता है। फिर यहाँ पर बुध हैं, उनकी तो हमने बात कर ली, और बुध का जो यहाँ पे दृष्टि है वो पड़ रही है नाइन्थ हाउस पर, तो ये एजुकेशन में भी काफ़ी अच्छी हेल्प करेगा आपको। चंद्रमा की बात करते हैं, चंद्रमा का गोचर देखोगे तो चंद्रमा फोर्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। फोर्थ हाउस में गोचर कर, करते हुए ये अपने घर में भी जाएंगे यहाँ पे, तो शुरुआती जो चार पाँच दिन है उनमें काफ़ी अच्छी सफलता मिल सकती है। संतान प्राप्ति के भी चांसेस लग रहे हैं शुरुआती तीन चार दिनों में आप लोगों को, तो ऐसा भी आप प्लानिंग कर सकते हैं। इसके बाद सूर्य के बारे में बात करेंगे। सूर्य को अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं सूर्य का गोचर पंद्रह जून तक वृषभ में ही रहने वाला है, तो एक थोड़ा सा यहाँ पे जो सूर्य की स्थिति है वो आपको बनी हुई तीसरे घर में, तो कोई भी साहसिक कार्य हो, कोई भी बहुत ज़्यादा मेहनत वाला, शारीरिक ताकत वाला कोई भी काम हो, वो कर सकते हो आप। इसके अलावा सूर्य यहाँ पे नाइन्थ हाउस को देख रहे हैं तो निश्चित ही आपको फ़ायदा होगा। एजुकेशनल जो पर्पज है जहाँ पे आपका उच्च अध्ययन जो रहता है उससे संबंधित, और पिता के साथ भी संबंध अच्छे ही रहेंगे, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पे निश्चित रूप से कहीं ना कहीं फ़ायदा आप लोगों को मिलने वाला है सूर्य के गोचर का। अब सूर्य फिर आपके आ जाएंगे फोर्थ हाउस में। फोर्थ हाउस में आने के बाद पंद्रह जून के बाद आपको कोई सरकारी सहायता मिलना, सरकार से कोई ना कोई लाभ मिलना, उसके बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाएंगे। तो ये ऐसी स्थिति है जहाँ पर आपको सूर्य का लाभ जरूर लेना चाहिए। अब हम बात करते हैं आगे बढ़ते हुए यहाँ पे शनि के बारे में। देखिए शनि के गोचर को अगर आप देखेंगे तो पाँच जून से कुंभ में वो वक्री हो रहे हैं, यानी कि आपके बारहवें घर में वक्री हो रहे हैं। तो फॉरेन से रिलेटेड अगर कोई काम है तो उनमें थोड़ा उतार चढ़ाव आ सकता है। ऐसा हो सकता है आपने कोई काम सोचा होगा, कोई प्लानिंग करी, उसको आपको फिर से बदलना पड़ सकता है। लेकिन अगर आपका काम अगर मान लीजिए यहाँ पे पाँच जून से पहले पहले आप निपटा लेते हैं तो किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी, अदरवाइज़ थोड़ी बहुत समस्या आ सकती है। इसके अलावा जो पैसे का खर्चा है वो भी बहुत ज़्यादा आप लोगों का हो सकता है, तो ये आपको देखना पड़ेगा। साथ में यहाँ पे जो शनि है बारहवें घर में है तो निश्चित ही आध्यात्मिक प्रवृत्ति की तरफ, आध्यात्मिक जीवन की तरफ आप जाएंगे। और अगर आपका यहाँ पे कोई क्रूर ग्रह बैठा है, शनि के साथ कोई और ग्रह बैठा है, तो जो जेल यात्रा वगैरह के चांसेस जो रहते हैं उनमें भी थोड़ी बहुत कमी आएगी। अगर आपने कोई अपराध कर दिया अनजाने में तो निश्चित ही यहाँ पे शनि के यहाँ पे वक्री होने के बाद निश्चित फ़ायदा आपको होगा। तो अब शनि का जो गोचर है पाँच जून से वो वक्री हो रहे हैं, तेईस अक्टूबर तक वक्री रहेंगे। तो तेईस अक्टूबर तक का जो समय है उसमें थोड़ा धीमापन जरूर आएगा आपके कार्यों में, और इसके बाद वो बारह जुलाई से वक्री स्थिति में ही मकर में भी प्रवेश कर जाएंगे।
तो ये दोनों हाउसेज पर सबसे ज़्यादा असर पड़ने वाला है। तो आपके फ्रेंड सर्किल के साथ भी संबंध थोड़े बहुत बिगड़ सकते हैं या बहुत ज़्यादा अच्छे संबंध ना रहे, और धन का खर्चा किसी काम के लिए, दान पुण्य के लिए, ये सब हो सकता है। तो यहाँ पर ये सब आपको देखना चाहिए। अब देखिए लगभग हमने सभी के बारे में बात करी और राहु केतु की जहाँ तक बात है, राहु आपके सेकंड हाउस में गोचर कर रहे हैं, केतु आपके अष्टम में गोचर कर रहे हैं, तो इसका एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया है बहुत अच्छे से, वो वीडियो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हम चलते हैं सीधा कुछ अच्छे दिनों की बातें कर लेते हैं आप लोगों के लिए। तो सबसे अच्छे दिन इस महीने में काफ़ी सारे निकल के आए हैं, जहाँ पर तीन, चार, पाँच, फिर चौदह, पंद्रह, बीस, इक्कीस, बाईस, पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस, ये सारे दिन आप लोगों को काफ़ी अच्छे रहेंगे। बाकी आपकी पर्सनल चार्ट पर भी काफ़ी कुछ डिपेंड करता है कि आपको कौन-कौन से दिन सर्वश्रेष्ठ रहेंगे। तो इन दिनों में आप थोड़ा फोकस कर सकते हैं, अपने काम को निपटा सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम आप कर रहे हैं तो इन दिनों में वो कर सकते हैं। इसके बाद देखिए हम यहाँ पे बात करते हैं कुछ ख़राब दिनों की, जहाँ पर चंद्रमा का ट्रांजिट जब लियो में होगा तो छः और सात तारीख को अपने रूटीन पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना होगा। अपनी सेहत पर ध्यान देने के साथ साथ आप लोगों को किसी से विवाद मोल नहीं लेना है, पैसे का कोई खर्चा करना है या पैसा उधार लेना है तो बहुत ही सोच समझ कर आपको आगे बढ़ना होगा। अब चंद्रमा का जब लिब्रा में ट्रांजिट होगा तो दस और ग्यारह को थोड़ा मानसिक रूप से प्रेशर रहेगा आप लोगों के ऊपर। धन संबंधी स्थिति में कोई बहुत बड़ा बदलाव हो सकता है आपको, और अचानक धन की प्राप्ति भी इन दो दिनों में हो सकती है। अब चंद्रमा जब एक्वेरियस में ट्रांजिट करेंगे तो अट्ठारह और उन्नीस तारीख को ये समय में कोई भी बड़ा डिसीजन लेने से बचे, कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने से बचे, और ये समय में ये ध्यान रखें कि आपकी जो सेहत है वो भी अच्छी रहे और नींद से जुड़ी हुई समस्याएं आप लोगों को ना आए इन दो दिनों में, तो ये आपको अवश्य ध्यान रखना है।